Hello friends, welcome to my YouTube channel Large Animal Vet. आज हम बात करेंगे मस्टाइटिस के बारे में, खास करके मस्टाइटिस में जो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाता है उस ट्रीटमेंट के बारे में। मस्टाइटिस एक ऐसी बीमारी है जो दुधारू पशुओं में बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है और जो पशु मालिक होते हैं उनका बहुत बड़ा नुकसान इस बीमारी की वजह से होता है। तो इस बीमारी की रोकथाम के लिए तो सबसे अच्छा उपाय यही है कि आप इसके लिए जो सीएमटी रिएजेंट मिलता है वो लाके अगर आपके फार्म पे रखते हैं तो आप आसानी से अर्ली स्टेज में ही मस्टाइटिस का पता लगा सकते हैं। अर्ली स्टेज में यानी कि जो सब क्लिनिकल मस्टाइटिस होता है, तो सब क्लिनिकल मस्टाइटिस जो होता है वो बाहर से हमें कुछ भी सिम्टम उसके नज़र नहीं आते हैं, इसलिए हमें पता ही नहीं चलता कि हमारे पशुओं में मस्टाइटिस हो रहा है। तो अगर आप सीएमटी रिएजेंट लाकर अपने फार्म पे रखते हैं तो उससे आप आसानी से पता लगा पाएंगे कि आपके पशु में मस्टाइटिस हुआ है। अगर आप हर आठ दिन दस दिन के बाद सिंपल सा टेस्ट होता है उसका, तो दो चार बूंद या एक एम एल आपको वो सीएमटी रिएजेंट लेना होता है। सेम क्वांटिटी में उसमें उस पशु की चारों अडर का चारों अलग अलग कप में दूध डालना होता है और उसको रिएक्शन को ऑब्जर्व करना होता है। तो उससे आसानी से आपको पता चल जाता है कि मस्टाइटिस हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपका आगे का ट्रीटमेंट का बहुत सारा खर्चा बच जाएगा। वैसे तो जो एलोपैथी है तो एलोपैथी में बहुत ट्रीटमेंट अवेलेबल है, इसके लिए बहुत सारे एंटीबायोटिक है, लेकिन शुरुआती स्टेज में अगर हम इलाज करते हैं तब वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। जब एक बार अडर में फाइब्रोसिस होना शुरू हो जाता है तो फिर वहाँ तक एंटीबायोटिक का पहुँच पाना बहुत मुश्किल होता है और अडर ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो ऐसे केसेस में हमें होम्योपैथी का सहारा लेना पड़ता है। तो आज कौन सी कौन सी होम्योपैथी की रेमेडीज़ है जो हम अडर फाइब्रोसिस में या टीट फाइब्रोसिस में यूज़ कर सकते हैं, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुनें ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे।
अगर आपके पशु में मास्टाइटिस हो जाता है और वहाँ पर फाइब्रोसिस बनने लगता है तो आप शुरुआती स्टेज में अगर मैं जो मेडिसिन्स बताऊंगा होम्योपैथी की वो अगर देते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। थोड़ा बहुत अगर फाइब्रोसिस हो गया है तो भी ये अच्छा काम करेगा। तो आपको क्या करना है कि ये जो आप स्क्रीन पर बॉटल देख रहे हैं साइलिसिया के नाम से 200 पोटेंशियल में आती है, तो ये आपको 2 एम एल लेना है और 100 एम एल गुनगुने पानी में मिलाकर पशु को पिलाना है। उसके बाद आधा से एक घंटा बाद जब आप पहली दवाई देते हैं, साइलिसिया देते हैं, तो उससे आधे घंटे से लेकर एक घंटे के बाद आपको ये जो दूसरी बोतल आप देख रहे हैं कैलकेरिया फ्लोर नाम से, ये भी 200 पोटेंशी में आती है। तो इसको सेम तरह से यानी कि 100 मिली गुनगुने पानी में 2 मिली ये दवाई मिलाकर आपको पशु को पिला देनी है। तो ये आपको लगातार 40 दिन तक करना है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि जब दो दवाइयाँ आपको देनी है तो दोनों दवाइयों के बीच में आधे से लेकर एक घंटे तक का अंतर आपको रखना है। तो ये हुआ पहला ट्रीटमेंट। अब हम बात करते हैं दूसरे ट्रीटमेंट के बारे में। तो दूसरे ट्रीटमेंट के लिए जैसे कि आप ये स्क्रीन पर मैस्टाफोर्ट नाम से बॉटल देख रहे हैं, तो ये दवाई आप अपने पशु को 30 बूंद सुबह और 30 बूंद शाम, इस तरह से दो टाइम देकर भी उसका इलाज कर सकते हैं। अगर फाइब्रोसिस बहुत ज़्यादा हो गया है, अडर बहुत ज़्यादा हार्ड हो गई है, तो ये जो मैस्टाफोर्ट लिक्विड आप देख रहे हैं, इसके साथ साथ आप ये जो एक्टिनोक्योर की बॉटल आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों दवाई आप दे सकते हैं तो उससे भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद हम अगर तीसरे ट्रीटमेंट की बात करें तो जैसे कि आप ये स्क्रीन पर बॉटल देख रहे हैं फाइब्रोक्योर नाम से, तो इसकी भी आपको 30-30 बूंद दिन में तीन बार देना है। तो आप इसको रोटी पर डालकर दे सकते हैं या फिर डेढ़ एम एल डायरेक्टली सिरिंज में लेकर पशु के मुंह में उसके जीभ पर छोड़ सकते हैं। या फिर इसके बाद आप ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं टीटासुल गोल्ड नाम से जो ये किट आती है गोयल वेट फार्मा की, तो इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो इसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट है। तो ये सभी दवाइयाँ जो मैंने बताई है, तो इसमें से कोई भी एक ट्रीटमेंट आपको करना है और वो भी आपकी पशु चिकित्सक के सलाह के अनुसार ही उसकी डोज जो होती है वो कम ज़्यादा पशु के वजन के अनुसार उसके वेट के अनुसार कम ज़्यादा होती है। तो आपके जो पशु चिकित्सक है उनकी सलाह के अनुसार ही आपको ये ट्रीटमेंट करना है। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।